Hi friends, good morning. नमस्कार दोस्तों, मैं PAL B BASNAYAT, Tiens International director rank and the founder of IDNET system, आप सभी दोस्तों का आज के स्पेशल वेबिनार में स्वागत करता हूं। मोस्ट वेलकम दोस्तों। टियांस इंटरनेशनल पिछले 28 सालों से दुनिया के 224 देशों में और रीजन्स में करोड़ों लोगों को health, wealth, happiness and prosperity के रास्ते पर आगे बढ़ने का मौका दे रही है। एक ऐसी अपॉर्चुनिटी, एक ऐसी कंपनी जो एक ग्लोबल ब्रांड है आज टियांस इंटरनेशनल। और दोस्तों, इस स्पेशल वेबिनार में अगर मैं बात करूं आज, तो हम इसी अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करने वाले हैं, जिसके बारे में आपने एक हल्की सी प्रेजेंटेशन देखी प्री रिकॉर्डेड वीडियो के माध्यम से कि टियांस वर्ल्ड में one of the most respectable company है, क्योंकि जो कंपनी के फाउंडर हैं उन्होंने इस कंपनी को एक अलग ही लेवल पे कंपनी को लेके गए हैं आज। और पिछले अगर बात करें 28 सालों में इस कंपनी ने जो मुकाम हासिल किया है वो अनबिलीवेबल है। टियांस इतनी बड़ी कंपनी बनी, इतनी शानदार, इतनी ज़बरदस्त कंपनी बनी, उसके पीछे सबसे बड़ी वजह है दोस्तों इस कंपनी की फिलॉसफी, इस कंपनी के प्रोडक्ट जो कि आज पूरी दुनिया में लोगों को ज़रूरत है। बहुत ही रिवॉल्यूशनरी, क्रांतिकारी प्रोडक्ट है टियांस के पास। हमारे पास में हजारों साल पुरानी साइंस बेस्ड प्रोडक्ट हैं जो कि आज की मॉडर्न साइंस से कंबाइंड किया गया है। बहुत ही शानदार हमारे पास में मेडिकल इक्विपमेंट्स हैं, हेल्थ केयर इक्विपमेंट्स हैं, पर्सनल केयर की बहुत ही रिवोल्यूशनरी रेंज है, जिसमें से एक स्पेशल प्रोडक्ट है सैनिटरी नैपकिन। वर्ल्ड का बेस्ट सैनिटरी नैपकिन टियांस बनाती है। बहुत सारे न्यूट्रिशनल प्रोडक्ट हैं हमारे पास में, और साथ में दोस्तों एक शानदार बिजनेस मॉडल, एक बिजनेस प्लान है जिसमें एक आम आदमी अपनी ज़िंदगी को खास बना सकता है, एक गरीब इंसान भी इस इंडस्ट्री के माध्यम से अपने आप को सक्सेसफुल कर सकता है। आज से ठीक अगर मैं बात करूं 20 साल पहले की बात है, जुलाई 2003 में मुझे टियांस के साथ जुड़ने का मौका मिला।
जब मैं आज से 20 साल पहले टियांस में जुड़ा तो टियांस में बहुत कम लोग थे, कम अचीवर थे, किसी को विश्वास नहीं होता था क्या ये कंपनी इंडिया में चलेगी, क्या ये कंपनी इतनी बड़ी कंपनी बनेगी, क्या ये कंपनी अगले 20 साल तक हिंदुस्तान में लाखों लोगों को अपने साथ जोड़ पाएगी। और दोस्तों, मैं बताते हुए खुशी होती है कि आज लाखों लोग तो हमारी टीम में हैं, बाकी कंपनी में तो कई लाख लोग आज टियांस के साथ जुड़े हुए हैं। और ये जो सिलसिला है, अगर मैं बात करूं, अब जाकर और भी मजबूत हो चुका है, क्योंकि आज जिस तरीके से टियांस के पास प्रोडक्ट हैं, जिस तरह की प्रमोशंस हैं, जिस तरह की एक्टिविटीज़ हैं, हमारे बीच में अनगिनत ऑर्डिनरी से ऑर्डिनरी लोग भी आज अपनी लाइफ को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनाने के लिए लग चुके हैं, कमिटेड होकर लग गए हैं। और उसकी वजह है दोस्तों कि आज हमारे बीच में काम करने वाले बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका विजन क्लियर है, जिनका कॉन्फिडेंस क्लियर है, जिनका बिलीफ और फेथ लेवल हंड्रेड परसेंट है कि इसी इंडस्ट्री से वो ज़िंदगी बदलने वाले हैं। एक ऐसी इंडस्ट्री जिसमें इस दुनिया का कोई भी इंसान ये नहीं कह सकता कि ये इंडस्ट्री मेरे लिए नहीं बनी है, क्योंकि हेल्थ की इंडस्ट्री है और दुनिया में सबसे बड़ी दौलत जो कहते हैं वो हेल्थ को ही कहा जाता है। अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं है तो सारी दौलत आपके लिए मिट्टी की तरह है। अगर आप ज़िंदगी में हर चीज़ को एंजॉय करना चाहते हैं तो आपकी सेहत अच्छी होनी ज़रूरी है। और इसीलिए टियांस ने इस इंडस्ट्री में कदम रखा कि एक ऐसी इंडस्ट्री जिसको बोलते हैं एवरग्रीन, जब तक ये दुनिया रहेगी ये इंडस्ट्री चलती रहेगी। इसी इंडस्ट्री में आज से 20 साल एक्सीडेंटली, मुझे नहीं पता था कि ज़िंदगी में कभी ऐसा मैं कोई काम करूंगा, मुझे मालूम नहीं था कि ये काम मैं कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, कोई तैयारी नहीं थी दोस्तों। जैसे शायद आप में से बहुत सारे लोग इस बिजनेस में आए हैं, ऐसे मैं भी आप ही की तरह आया था। बट आने के बाद में बहुत सारे घटनाक्रम ऐसे हुए जिन अनुभवों को हम आपके बीच में शेयर करते हैं, आए दिन बताते हैं। उसके पीछे एक ही मकसद होता है कि शायद हमारे अनुभव को आप रिलेट कर पाएँ अपने आप से, और वहाँ से जो आपके लिए लर्निंग मिल सकती है वो आपके कईयों साल बचा सकती है ज़िंदगी के। क्योंकि कहते हैं ना, अगर आप ठोकर खा के सीखेंगे तो ज़रूर सीखेंगे, लेकिन ठोकर खा खा के सीखेंगे तो शायद ये ज़िंदगी छोटी पड़ जाएगी। बेटर ये है, समझदारी इसी में ही है कि आप दूसरों की ठोकर से ही, दूसरे जो लोग ठोकर खा रहे हैं ना, उनकी ठोकरों से ही सीख जाएं। यस, ये गलती हमें नहीं करनी है और ये अच्छी चीज़ है, इसको हमें आप अडॉप्ट करना है। तो कहते हैं कि पहला प्रिंसिपल है कामयाबी का, वो है दोस्तों डिजायर।
क्या चाहिए आपको? Knowing what you want, desire is the planting of your seed. जो बीज है ना जिंदगी में, क्या बनना है, क्या करना है, क्या पाना है, जब तक वो बीज नहीं लगेगा तो वो वृक्ष नहीं बन सकता है। आपको जिंदगी में क्या चाहिए, नंबर वन, और जो जिंदगी में आपको चाहिए वो टियांस से आपको मिल सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कुछ भी चाहें आप, हर चीज को पाने की यहाँ पर आपके पास में पावर है। ये टियांस की शक्ति है। टियांस में प्रूफ हो चुका है पिछले 28 सालों में, आज लाखों लोग अपनी जिंदगी को शानदार और जबरदस्त बना चुके हैं, आपकी भी बन सकती है। इसी कड़ी में आज की एक ट्रेनिंग सेशन है जिसके ऊपर मैं कुछ बातें करने वाला हूं आपके बीच में थोड़ी देर में। उससे पहले बताना चाहूंगा कि यहाँ पर जैसे कि अगर आपसे पूछा जाए क्या आपको नई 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 जगह देखना पसंद है, क्या आप चाहते हो कि आप नए नए स्टेशन पे जाएं, नए नए जगह पे जाएं, अपनी आंखों से देखें वहां का माहौल, वहां का वातावरण, और बहुत सारी फेमस चीजें हैं अलग-अलग जगह पर पूरे देश में, पूरी दुनिया में। क्या कभी दिल से सोचा है, मन करता है अगर मौका मिल जाए, क्या दिल में है अरमान कि हाँ यार अगर मौका मिल जाए तो हम देखना चाहते हैं? मतलब घूमने फिरने का शौक या घूमने फिरने की इच्छा है? अगर है तो ये वो प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको ना सिर्फ पूरा हिंदुस्तान घूमने का मौका मिलता है, पूरी दुनिया घूमने का मौका मिलता है। और इसी कड़ी में अभी हमारा टूर चल रहा है जो अगले इस महीने नवंबर में और अगले महीने दिसंबर 28 तारीख तक है टारगेट। और ऐसा टारगेट है जिसमें अगर मैं बात करूं तो लगभग 6 प्लेटिनम एक तरफ और 6 प्लेटिनम दूसरी तरफ हो जाएं, तो 6 प्लेटिनम एक टीम में और 6 प्लेटिनम आप दूसरी टीम में कर दीजिए, आपका थाईलैंड टूर हो जाएगा। तो 6 प्लेटिनम के अप्रॉक्स कोई बड़ी बात नहीं है अगर आप चाहो तो। अगले 2 महीने आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 6-6 लोगों को इंट्रोड्यूस कीजिए, उनको हर हालत में प्लेटिनम पे ले जाइए और फिर देखिए आपका थाईलैंड टूर कैसे होता है। और भी जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है आप अपने सीनियर से बात करें। मैं इसलिए कहता हूं कि लग जाइए, थाईलैंड तो जाना है और ये पॉसिबल है, ये कोई दो राय नहीं है। जो लोग एक महीने बाद भी जुड़ेंगे ना वो भी करेंगे, और जो लोग 15 दिन पहले जुड़ेंगे ना, मैं कह रहा हूँ कि 15 दिन में भी लोग थाईलैंड का टूर क्वालिफाई करेंगे। तो शायद आपके पास तो टाइम है, आपके पास टाइम है, आपको करना है, जाना है, तो मिस मत करना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही शानदार टूर है, क्योंकि अभी हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर, आज 3 तारीख हो गई, ठीक से आज से 18 दिन बाद हम लोग जा रहे हैं दोस्तों दुबई। ये जो है लगभग एक हफ्ते का टूर है ये। सोचिए आप, दुबई जैसे देश में आपको घूमने का मौका मिल रहा है, एक हफ्ता का टाइम काफी होता है। अगर मैं बात करूं पांच दिन की, तो पांच दिन बहुत होते हैं कहीं भी जाने के लिए, घूमने के लिए, और सब कुछ फ्री, खाना फ्री, घूमना फ्री, आना जाना सब कुछ, एवरीथिंग इज फ्री। अगला टूर फिर थाईलैंड होने वाला है। उसके बाद फिर हम दुबई में उनतीसवीं सालगिरह कंपनी सेलिब्रेट करने वाली है तियांस इंटरनेशनल। 2024 में जो इंटरनेशनल कन्वेंशन होगा वो दुबई में होगा। तो इसलिए मैं कहता हूं कि अभी से आप मेहनत कीजिए, टाइम टीम बनाइए, क्योंकि अगले साल जो दुबई में कन्वेंशन होगा तो आप वहां पर विद टीम होने चाहिए। तो दोस्तों, आज मैं ये कहूंगा कि जो भी टारगेट, जो भी गोल, जो भी सपने आपने यहाँ फिक्स कर लिए, अगर आप चाहते हो ना कि उनको पूरा करना है, तो आपको हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क की भी जरूरत है। हार्ड वर्क तो करना है, मार्केट में जाके लोगों के साथ में मिलना है, बैठना है, समझाना है, बताना है, जोड़ना है, उनके साथ काम करना है, उनको ट्रेंड करना है, ये तो काम है हमारा। लेकिन एक सिस्टम जो आज हम जिस पैनल में इस टाइम, ये सिस्टम का ही एक सिस्टम है। आज हर रोज शाम को 9 से 10 के बीच में जो प्रोग्राम होता है, उसके माध्यम से जो एजुकेशन और ट्रेनिंग मिलती है आपको, वो आपकी जिंदगी के कईयों साल बचाने वाली है। बहुत समय से पहले आप मैच्योर होने वाले हैं, समय से पहले आप जवान होने वाले हैं इस बिजनेस के अंदर। जो काम शायद 5 साल में, 10 साल में होने वाला है, वो काम साल 2 साल में कर जाएंगे आप। बस एक ही कंडीशन है, अगर आप सिस्टम में लगातार बने रहे, अगर आपने सिस्टम को फॉलो किया सिर्फ और सिर्फ तभी। तो सिस्टम का मतलब है आजादी। सिस्टम क्या करता है दोस्तों, जब सिस्टम में लोग जुड़ जाते हैं ना, अगर आपकी टीम में 100 लोग हैं और 100 में से सपोज करते हैं 10 लोग सिस्टम में नहीं है, लेकिन 90 लोग सिस्टम में हैं, बाई चांस आप भी नहीं, आप भी कहीं घूम रहे फिर रहे हैं, आपका काम होगा। सिस्टम में अगर 80% लोग हैं तो भी काम होगा, 50% लोग काम कर रहे हैं सिस्टम में तो भी यकीन करना लोग माहौल के अंदर पनपते हैं, माहौल के अंदर आगे बढ़ते हैं, इसलिए सिस्टम की जरूरत होती है। सिस्टम एक कोयले की एक बड़े भट्टे की तरह होती है। जब कोयला किसी भट्टे में डाल दिया जाता है दोस्तों, तो एकदम लाल हो जाता है वो, क्योंकि भट्टे में गर्मी है ऑलरेडी। और उसी कोयले को निकाल के आप साइड में रख दीजिए थोड़ी देर के लिए, वही लाल कोयला काला हो जाता है। पता क्यों? जब तक वो माहौल में था तो लाल था, माहौल माहौल में गर्मी है, लेकिन जैसे ही वो गर्मी से बाहर निकला काला हो गया। सेम इस बिजनेस की शक्ति है ये सिस्टम। अगर सिस्टम के अंदर हो, आपका मोटिवेशन, आपकी इंस्पिरेशन, आपकी learning, education, action oriented feeling, dreamer, हर चीज यहाँ पर बनती चली जाती है। इंसान बदलता चला जाता है, चीजें बदलती चली जाती है। और जो आजादी है, टाइम फ्रीडम, मनी फ्रीडम, दुनिया भर घूमने की जो इच्छा है, वो सारी यहाँ से पूरी होती है, सारे सपने यहाँ से पूरे होते हैं। और जैसे जैसे दोस्तों यहाँ पर आपके लेवल चेंज होते हैं, आपकी सोच भी चेंज होती है। वक्त के साथ आपकी सोच में बदलाव आएगा। जैसे जैसे आप मैच्योर होते हैं, आपने जिंदगी में महसूस किया होगा, मैच्योरिटी जब आती है तो वही चीजें अलग रूप में नजर आती हैं जो हमें पहले कुछ और नजर आती थी। तो आपको मैच्योर होना है, मैच्योरिटी के साथ ही आप आगे बढ़ सकते हैं, समझदारी के साथ आगे बढ़ सकते हैं। जोश होना अच्छी बात है, लेकिन खाली जोश से काम नहीं चलता दोस्तों। जोश के साथ कहते हैं ना कि होश का होना भी बहुत जरूरी है। खाली जोश से काम नहीं चलेगा, जोश के साथ क्या चाहिए आपको? होश भी चाहिए। एक ऐसा बिजनेस में जिसमें जोड़ने का काम है, जोड़ने वाला बिजनेस, तोड़ने का काम नहीं है, जोड़ने का काम है। सोचिए, लोगों की जिंदगी बदलनी है, लोगों की जिंदगी बेटर हो, जिंदगी बदल जाए, शानदार हो जाए, इसलिए हम लोगों को जोड़ने के लिए निकले हैं घर से। आप अपने घर से निकलिए क्या सोचकर कि लोगों की जिंदगी बदलेगी इस काम को करके। जैसे आप देखते हैं बहुत सारे लोगों की जिंदगी आप देखते हैं आपके सामने ही बदल रही है, ऐसी आपकी भी बदलेगी और ऐसी उन लोगों की बदलेगी। अगर इस भावना के साथ, इस सोच के साथ अगर आप निकलते हो तो यकीन करना चीजें बदलने वाली है आपकी जिंदगी में। आपने देखा होगा बहुत सारे सेशन हमारे हुए हैं पिछले दिनों में, पिछले साढ़े तीन साल से हम लगातार इस पैनल को चला रहे हैं। यहाँ पर हमारे बीच में ये बताते हुए बड़ी खुशी है कि लगभग लगभग मोर देन 80% जो है वुमेन्स शक्ति है यहाँ पर। और ये कितनी बड़ी बात है कि 80% वुमेन्स एम्पावर हो रही हैं और वो एम्पावर कर रही हैं मेंस को भी और वुमेन्स को भी। बहुत ज़बरदस्त रोल निभाया जा रहा है, जिसकी वजह से लोगों की ग्रोथ हो रही है, आगे बढ़ रहे हैं, सोच बदल रही है, जिसकी वजह से अगर मैं बोलूं कि एक अलग ही माइंडसेट के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। जब मैं इस इंडस्ट्री में आया था तो इस तरह की फीलिंग नहीं थी, लेकिन जो आज है ना, अमेजिंग। और ये है दोस्तों संगत और माहौल से। अगर आप चाहते हो ना अपनी वैल्यू बढ़ाना है तो आपको उन लोगों के इस बीच में रहना पड़ेगा जो ऑलरेडी कामयाब है, सक्सेसफुल। आपकी सोच तब बदलेगी जब आप कामयाब लोगों के बीच में उठोगे, बैठोगे, उनको सुनोगे, समझोगे। ऐसे माहौल में जो मैंने अभी बताया आपको, कोयले की अंगीठी या भट्ठा, उस माहौल में रहोगे जहां कामयाबी है, सक्सेस है, माहौल है, पॉजिटिविटी है, और कहते हैं ना कि जैसे माहौल में आप रहते हो, जैसे लोगों के बीच में बैठते हो, ऐसी आपकी वैल्यू बनती है, क्योंकि आपके अंदर वो भावना आती है, आप उस तरह के इंसान बन जाते हो। आपका करेक्टर, आपका पर्सोना, आपका नेचर, आपका बिहेवियर, हर चीज बदलती चली जाती है, चीजें बदलती चली जाती हैं। और यकीन करना, आज इस पैनल के माध्यम से हम बोलते हैं कि आप सबका जो सपना है ना, यहाँ पर एक ही होना चाहिए, वह gold line. Immediate, immediate goal, immediate target आपका क्या है कि गोल्ड लाइन जाना है। गोल्ड लाइन में लगभग एक लाख से ज्यादा की तो रॉयल्टी रॉयल्टी है, और नाना करते भी दो से तीन लाख रुपए तो एवरेज बता रहा हूं मैं आपको, रॉयल मतलब गोल्ड लाइन की इनकम। अगर रॉयल्टी मिला दिया जाए तो थ्री लाख से फोर लाख के बीच में एक गोल्ड लाइन कमा सकता है। यहाँ पर कम है क्या? तीन लाख चार लाख बोलना आसान है दोस्तों। और गोल्ड लाइन बनने की जो उम्र है वो है दोस्तों दो से तीन साल। अगले दो से तीन साल कैसे निकल जाएंगे, आप पीछे मुड़ के देखें कितने साल निकल चुके हैं जिंदगी के। जैसे आज तक कितने साल निकल गए जिंदगी के, ऐसे अगले दो साल भी निकल जाएंगे अगर आपने कुछ नहीं किया तो। अगर आपने हमारी बातों को सुना, हमारी बातों को समझा, उनको अमल में लाए और आपने मेहनत की यहाँ पर, अगले दो से तीन साल में आपकी कंप्लीट जिंदगी बदलने वाली है। कंप्लीट का मतलब hundred percent, three hundred sixty degree में। क्या आप चाहते हो ऐसी जिंदगी? तो आपका क्या सपना है? क्या गोल्ड लाइन बनना है? चाहत है या जिद है? खाली चाहने से नहीं होगा, वो जो चाहत है ना उसको जिद में बदलना होगा। अगर आपकी जिद बन गई ना चाहत, हंड्रेड परसेंट आपको कोई रोक ही नहीं सकता है। हमारे साथ जिन्होंने भी जिद की ना अपनी चाहत में, वो गोल्ड लाइन बन गए। और आज जिन्होंने जिद कर रखी है वो गोल्ड लाइन बने हुए मिलेंगे आपको, कोई डाउट नहीं है मुझे। मैंने अपने आंखों से सबसे पहले मैंने खुद को देखा है, मेरे अंदर वो भूख थी, वो प्यास थी, वो हंगर था कि मुझे गोल्ड लाइन बनना है, मुझे डायरेक्टर बनना है। आज मेरी भूख है, मेरे को एसडीडी बनना है, डेफिनेटली बनेंगे। उसके लिए मेहनत करनी होगी दोस्तों, उसके लिए आपको टारगेट बनाना होगा, उसके लिए आपको लगना होगा। बिना लगे कुछ नहीं होता है। कहते हैं बिना किए जय जयकार नहीं होती है, और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। आज आप देख रहे हैं हमारे बीच में एक से एक लीडर्स जिन्होंने एक ऐसा रोल निभाया है जिसकी वजह से अगर मैं आज बात करूं, माहौल सुपर से भी ऊपर की तरफ जा रहा है, जबरदस्त से भी ऊपर की तरफ। क्यों? क्योंकि उसकी वजह है कि हमारे बीच में जितने भी लोग हैं आज, जितने भी लीडर्स हैं, वो एक मिसाल बन चुके हैं। इसी कड़ी में अगर मैं बात करूं आज आपके बीच में कि इस इंडस्ट्री में जब हम आते हैं ना दोस्तों, तो आपकी सोच को बदलना बड़ा जरूरी।
क्योंकि हमने कोई स्कूल में, कॉलेज में इस सब्जेक्ट पे काम नहीं किया जिस सब्जेक्ट पे हम आ चुके हैं। टियांस नाम का कोई सब्जेक्ट नहीं था, IDNET नाम का कोई सब्जेक्ट नहीं था, और शायद आपकी पढ़ाई लिखाई में भी नेटवर्क मार्केटिंग नाम का कोई सब्जेक्ट नहीं था। हम सब के लिए एक नई दुनिया है, ये नई नई चीज है। बट एक चीज मैं बताना चाहूंगा, आपके लिए ये नई हो सकती है लेकिन इस दुनिया के लिए नई नहीं है। ये कंसेप्ट बहुत पुराना है और 28 साल से तो इसकी मशाल जो है तियांस लेके निकली है पूरी दुनिया में। तो इंडस्ट्री बहुत बड़ी है। आज लगभग लगभग 15 लाख करोड़ रुपए की इंडस्ट्री है ये, 15 लाख करोड़ रुपीस। डायरी में लिखिए, सोचिए कितने होते हैं, 15 लाख करोड़ रुपए। हर साल 15 लाख करोड़ का टर्नओवर होता है इस इंडस्ट्री में, और लगभग लगभग 50% के आसपास का पैसा हम और आप जैसे लोग जो इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं ना, उनके घरों में जाता है, क्योंकि हम इस इंडस्ट्री के ब्रांड एम्बेसडर हैं। इस इंडस्ट्री में कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं आता है। इस इंडस्ट्री में जो एडवर्टाइजमेंट का खर्चा है ना, जो मिडल मैन वाला खर्चा है, वो पैसे हम और आप लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। हमारे प्रोडक्ट किसी दुकानों में नहीं मिलेंगे आपको, कहीं शोरूम में नहीं मिलेंगे, मार्केट में हमारे प्रोडक्ट नहीं मिलेंगे आपको, कंपनी से मिलेंगे डायरेक्ट। हम और आप लोग इसको प्रमोट कर रहे हैं, इसीलिए बहुत बड़ा मार्जिन, बहुत बड़ा प्रॉफिट और बेनिफिट कंपनी हम लोगों में बांटती है। इसलिए हम लोग लाखों रुपया महीना हर महीना कमा रहे हैं। तो उसके लिए दोस्तों, जब नई चीज है ना, तो उसके लिए आपको अपनी सोच में बदलाव लाना है। सोच में बदलाव लाना इसलिए जरूरी है कि जब इस काम में आप जुड़ते हो और जब आप काम करने निकलते हो तो बहुत सारी चीजें आपके सामने होती हैं, जिसकी वजह से आपको लगता है कि शायद मैं इसमें कामयाब नहीं हो पाऊंगा, या शायद मैं फेल हो गया इस काम में, मैं कामयाब नहीं हो सकता है। जो आज का टॉपिक भी है हमारा कि मैं कामयाब नहीं हूं, है ना, नेगेटिव माइंडसेट। ऐसा होता है, मैं लोगों को जोड़ नहीं पा रहा हूं, मैं यहां पैसे कमा नहीं पा रहा हूं, मैं यहां आगे बढ़ नहीं पा रहा हूं। क्या ऐसी सोच आपकी आती है कभी कभी? अगर आपको आती है ना, तो ये नेचुरल है, इसका मतलब, क्योंकि ये औरों को भी आती है, खाली आप ही नहीं हो, खाली आप नहीं है यहां पर, ये बहुतों के साथ होता है, क्योंकि सभी आप ही की तरह इस इंडस्ट्री में नए आए हैं। ये एक माइंडसेट है, ये सोच है, इस सोच को बदलना ही हमारा काम है दोस्तों। आप ये मत सोचिए कभी कभी होता ना कि यार अगर मैं कामयाब हो गया ना, फिर तो मैं बहुतों को जोड़ दूँगा। अगर मैं कामयाब हो गया तो मैं बहुतों को जोड़ दूँगा। खास बात यह है, जब बहुतों को जोड़ोगे ना तभी कामयाब होंगे। ये तो वो वाली बात आ गई कि अंडा पहले आया था या मुर्गी पहले आई थी, है ना? कि लोग, भाई साहब मेरे को अगर पैसे आ जाए ना टियांशी से, फिर मैं फुल टाइम करूँगा। मतलब इंसान सोचता है कि मैं अभी पार्ट टाइम में मोटे पैसे आ जाएँ तो मैं फिर फुल टाइम लग जाऊँगा। ऐसा हो सकता है क्या? आप जिस नौकरी को करते हैं, जिस काम को, बिज़नेस को करते हैं, वहाँ ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना। तो यहाँ हम क्यों सोचते हैं ऐसा? तो इसलिए जो माइंडसेट है ना, सोच है, उस सोच के अंदर हमें कुछ चीजें बदलनी है। और आज मैं आपके बीच में तीन ऐसे तरीके बताने की तरफ जा रहा हूं जिनको यूज करके आप अपनी सोच के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी डाल सकते हैं जिसकी आपका माइंडसेट बहुत पॉजिटिव होने वाला है और आप कामयाबी की तरफ बढ़ने वाले हैं। आप अपने आप को ये मत सोचिए कि मैं अगर लोगों को जोड़ नहीं पा रहा हूँ, मुझे पैसे नहीं आ रहे हैं तो मैं फेल हो गया हूँ। नहीं, ये तो एक, एक हिस्सा है, ऐसा नहीं है। आप ये देखिए कि अगर आप इस इंडस्ट्री में आए हैं और इस इंडस्ट्री में अगर आज आप जुड़ गए हैं तो ये कोई छोटी बात तो है नहीं ना। तो नंबर वन क्या है दोस्तों, आपके अंदर एक अवेयरनेस और कॉन्फिडेंस होने की जरूरत। अगर मैं बात करूं तीन ऐसी बातें जो आपको ये भावनाएँ से, इन भावनाओं से जो ग्रस्त हैं, जो अपने अंदर इंफीरियर कॉम्प्लेक्स को पैदा करके बैठे हैं, जो नेगेटिविटी भी जिसे घिरे पड़े हैं, जिनको ये समझ नहीं आ रहा है कि वो हैं कहाँ पर इस टाइम, ऐसे लोगों को मैं बताना चाहता हूं, आपको अपने आप को, अपनी चेतना को जगाने की जरूरत है, अपने आत्मविश्वास को जगाने की जरूरत है। मैं आपको बताना चाहूंगा, सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि आज आपको ये पता लग चुका है कि आप एक सही डायरेक्शन में जा रहे हो। मतलब आप अपने सपनों को देख पा रहे हो, आप पता है आपके सपने पूरे करने हैं आपने, आप सपने देख रहे हो, उन्हें पूरा करने के रास्ते पर चल पड़े हो, आपको फीलिंग आ गई, आपका विजन बन चुका है। सोचिए आप, ये कोई कम है क्या? ये बहुत बड़ी बात है। करोड़ों, लाखों करोड़ों लोग ऐसे हैं जिनको अभी तक यही पता नहीं है what is network marketing industry, what is Tiens International, नहीं पता है। जो देखने के बाद, सुनने के बाद, समझने के बाद भी समझ ही नहीं पाए, उन सबसे देखा जाए आप समझ गए, सुनने के बाद, समझने के बाद ज्वाइन कर गए, इसका मतलब क्या है कि आप सक्सेसफुल हैं।
आप कामयाब हैं। तो ये जो झूठी है ना फीलिंग कि मैं कामयाब नहीं हूँ, आप ये देख सकते हो, आप ये मत सोचिए कि पैसे नहीं कमाया अभी मैंने, अभी लोगों को जोड़ा नहीं है मैंने। नहीं, आप ये देखिए, आप इस इंडस्ट्री में आ गए हो, इस इंडस्ट्री में जुड़ गए हो, ये काम हो चुका है। ये बहुत बड़ी बात है, ये छोटी बात नहीं है। इसका मतलब है आप उन लाखों लोगों से आगे चल रहे हो, आप कामयाब हो चुके हो इस बात के लिए। तो क्या आप जुड़ गए हो? और कामयाबी के बारे में जब इंसान सोचता है ना, तो अलग-अलग डेफिनेशन होती है सक्सेस की। ये भी डेफिनेशन है कि लोग देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, नेगेटिव बातें करते हैं, जुड़ते नहीं हैं। आप जुड़ गए हो, जुड़ गए हो, जोड़ रहे हो, जुड़ने और जुड़ने के इस मिशन में आप आगे बढ़ रहे हो। आपने देखा होगा बहुत सारे प्रोस्पेक्ट है, जब आप लोगों से मिलते हो, दिखते हो ना आप कि बहुत पैसा है उनके पास में, बट वो सेटिस्फाइड नहीं है सिचुएशन से, हालात से, काम से, राइट। बट देखिए, जो लोग नौकरी से परेशान हैं, जो लोग अपने काम धंधे से परेशान हैं, जो वाकई में परेशानी की जिंदगी जी रहे हैं, उनसे पूछो ना और क्या हाल है, कैसा काम चल रहा है और नौकरी कैसी चल रही है, तो उनका रोना ही रोना निकलता है। रोते हैं लिटरली। ऐसे रोने वाले लोग जिनको जुड़ना चाहिए इस तरह के काम में, नहीं जुड़ रहे हैं, डरते हैं। सोचिए आप, जबकि आप तो जुड़ चुके हैं। वो पैसे वाले हैं चाहे जो मर्जी हैं, आप सोचो उनसे आप कितने आगे हैं या वो कितने पीछे हैं आपसे। तो ये कंपैरिजन अगर देखते हैं आप, तो अगर उस कंपैरिजन में देखोगे, you are winner, you are successful, क्योंकि आपने एक्शन लिया है दोस्तों। जो एक्शन लेता है ना, वो ज्यादा कामयाब होता है। तो आपको ये नहीं बोलना है कि मैं कामयाब नहीं हूं, मैं फेल नहीं हूं, अरे मैं तो फंस गया हूं जिंदगी में, कुछ हो नहीं रहा जिंदगी में। ये सब कुछ टेम्पररी है, दिस इज नॉट परमानेंट दोस्तों। अगर आप अवेयर हो ना इस बात से, आपके अंदर अवेयरनेस आ गई है, आपका कॉन्फिडेंस आ गया है। पता क्यों? क्योंकि अब आपको ये पता है जिंदगी में मुझे करना क्या है, आपको ये पता है जिंदगी में हमें जाना कहाँ है, हमें बनना कहाँ क्या है, हमारा होगा क्या अगले साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल जब मेहनत करेंगे इस इंडस्ट्री में, हमारा वो होने वाला है जो लोगों का हो चुका है, जिन्होंने इस काम को शिद्दत से, दिल से, ईमानदारी से किया था। अगर यही शिद्दत और यही दिल और यही ईमानदारी से अगर आपने भी किया, आपके नाम के भी झंडे गड़ने वाले हैं जिंदगी में, आपके परिवार में, आपके गांव में, शहर में, आपके स्टेट में, हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया में अपना नाम चमकाने वाले हैं। तो जो आप बोलते हैं मैं तो जोड़ नहीं पा रहा हूं जी, अभी मेरे को पैसे नहीं आ रहे हैं जी, अभी मेरा काम नहीं हो रहा है जी, अभी उधर ध्यान देने की जरूरत नहीं है।
आप फील कीजिए, आप डिसीजन मेकर हैं, आपने डिसीजन लिया है, आपको पता है अब आपको करना क्या है इस काम में। लोगों की जिंदगी बदलनी है, लोगों को जाके मिलना है, उनको बताना है, समझाना है, दिखाना है, ये काम है हमारा। और आप में निखार आएगा, आप में बदलाव आएगा। आज आप लड़खड़ाएंगे बोलते हुए, समझाते हुए, बताते हुए, कंफ्यूज होंगे, डाउट होगा, बहुत सारी चीजें होंगी, गलतियां होंगी, लेकिन धीरे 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 जब गाड़ी चलानी नहीं आती है कितनी दिक्कत होती है, और जब चलानी आ जाती है तो कितना आसान लगता है। सेम इस काम में होने वाला है आपके साथ में दोस्तों। तो जब आपके अंदर एक अवेयरनेस आ गई ना, इस तरह की भावना आ गई कि यार कम से कम मुझे अब तो पता है जिंदगी में क्या होने वाला है, अगले साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल में अगर हम लोग टियांस इंटरनेशनल के साथ, IDNET SYSTEM के साथ, जो भी आपके मेंटर हैं और साथ में हम भी हैं, अगर आपको फीलिंग आती है कि पाल जी के साथ काम करके जिंदगी में मजे लेंगे, पाल जी साथ में खड़े हैं, इनके साथ काम करना है, मिलकर आगे बढ़ना है, तो यकीन करना मैं बोल सकता हूं आपको बहुत बड़ा कुछ होने वाला है जिंदगी में। और इसका मतलब आपको पता है आपको करना क्या है और क्या होने वाला है। आपका विजन बन चुका है दोस्तों, अवेयरनेस आ चुकी है आपके अंदर, और आपने तोड़ना है जो आपके अंदर वो झूठी है ना कि मैं फंस गया हूं, मेरा चल नहीं रहा, मेरा हो नहीं रहा, इससे आप आउट हो जाएंगे। ये जो दिमाग का माइंडसेट जो खराब हो गया है वो ठीक करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आपके अंदर अवेयरनेस होती है, जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस होता है ना दोस्तों, तो लोग आपके साथ जुड़ते हैं, लोग आपसे सामान खरीदते हैं। यकीन करना, लोग कंपनी को नहीं देखते हैं, ना लोग प्रोडक्ट को देखते हैं, नंबर वन लोग आपके कॉन्फिडेंस को देखते हैं, आपके बिलीफ को देखते हैं, आपके विश्वास को देखते हैं, आपकी अवेयरनेस को देखते हैं। आपको जब आप बताते हो ना लोगों को इस काम को मैं क्या सोच के कर रहा हूं, क्यों कर रहा हूं, जब आपका वाई क्लियर होता है लोग आपके साथ ज्वाइन करते हैं, क्योंकि जो वाई आपका है ना वही वाई उनका भी हो सकता है। और ये दोस्तों अगर आप चाहते हो ना ज्यादा से ज्यादा क्लोजिंग बने, ज्यादा से ज्यादा आपके साथ लोग जुड़े, तो इस पॉइंट को अपनी जिंदगी में नोट कर लेना और जिंदगी में आप डिक्शनरी में डाल देना। ये पहला पॉइंट क्या था कि अवेयरनेस एंड कॉन्फिडेंस बहुत जरूरी है। और ये कब आता है? जब आपका विजन होता है, जब पता होता है मुझे करना क्या है और मेरा होने क्या वाला है, राइट। जब एक इंसान फसल लगाता है, किसान ना खेतों में, उसको पता होता है मेरी फसल जो है छह महीने के अंदर क्या माहौल बनाने वाली है। एक आदमी बगीचा लगाता है तो उसको पता है दो तीन चार पांच साल के बाद उसके बगीचों में फल लगने वाले हैं और उसका क्या होने वाला है। एक बिजनेसमैन अगर रेस्टोरेंट खोलता है, उसको पता होता है भी रेस्टोरेंट बनाऊंगा, दो चार छह महीने लगेंगे, उसके बाद ग्राहक आएंगे और फिर क्या माहौल होगा। एक दुकानदार, एक फैक्ट्री वाला, कोई भी इंसान दुनिया में दोस्तों जब उसको ये पता होता है ना, मैं जो कर रहा हूँ इसको करने के बाद इतना मुझे ये करना है, मुझे पहले डालना ही मेहनत अपनी इनपुट करना है और वही इनपुट जो है मुझे बाद में बहुत ज्यादा बड़ा आउटपुट दे सकता है। तो अवेयरनेस एंड कॉन्फिडेंस आता है तो फिर उससे दोस्तों आपका विजन बन जाता है और उससे आप जब एक्शन और मोड में आ जाते हैं और फिर कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों बाद, कुछ साल के बाद आप अपनी ड्रीम लाइफ को जी रहे होते हैं। नंबर दो, मैं कामयाब नहीं हूं, ये जो नेगेटिव माइंडसेट है इसको तोड़ने के लिए दूसरा तरीका है दोस्तों, आपको लर्निंग और अर्निंग इस बात को समझना है। अगर आज आप पैसा नहीं कमा रहे हैं तो आप ये, आपको ये महसूस करना है कि अभी आप लर्निंग फेज में, और मैं बोलूं रीलर्निंग, जो पहले सीखा आज तक जिंदगी में ना, उससे वो मिल रहा है आपको जो मिल रहा है। अगर आपकी आज तनख्वाह दस हजार रुपए की है ना, यकीन करना आपकी कीमत ही दस हजार रुपए की है, आपकी वैल्यू ही दस हजार रुपए की है, आपके पास जो स्किल है ना वो है ही दस हजार रुपए की। अगर आपकी स्किल एक लाख की होती तो आप कभी नहीं कर रहे होते वहां नौकरी दस हजार बीस हजार रुपए में। आपके पास वो स्किल ही दस बीस हजार रुपए वाले हैं। आपको अपने अंदर स्किल पैदा करनी पड़ेगी, अपनी वैल्यू बनानी पड़ेगी। जब आपकी वैल्यू बढ़ेगी ना, तब आपकी इनकम बढ़ेगी। आप जैसे हैं वैसे ही रहोगे तो वही मिलेगा जो आज तक मिल रहा है। अगर आपको ज्यादा चाहिए तो आपको लर्निंग मोड पे जाना होगा, आपको इंश्योर करना होगा कि आप बिल्कुल लर्निंग मोड में हैं। उसके लिए ये जो वेबिनार है ये खजाना है आपके लिए। हर रोज यहाँ आकर लीडर अपने कई सालों का अनुभव बांट रहे हैं, ऐसी ऐसी गूढ़ बातें, ऐसी ऐसी रहस्यमय बातें, ऐसे ऐसे सक्सेस के टिप्स देके जाते हैं लीडर्स। ध्यान आपका अगर इधर है तो, अगर आप लर्निंग फेज में है ना दोस्तों, तो अर्निंग तो आएगी और बहुत आएगी। अगर आप लर्निंग में हैं, अर्निंग बहुत आएगी, बट लर्निंग में ही नहीं है तो अर्निंग का सोचना भी आपके लिए, अगर मैं कहूं ना, तो आप इस बिजनेस में आए हो, कुछ टाइम लग रहा है, महीना, दो महीना, छह महीना लगता है, क्या हो गया? कईयों बहुत तेजी से सीख जाते हैं। क्या है, प्रोडक्ट है, उसके डेमो है, मोटे मोटे फायदे हैं, ये बताने हैं, मोटा मोटा बिजनेस प्लान है वो बताना है, आपका कॉन्फिडेंस, आपका बिलीफ, आपकी अवेयरनेस, फीलिंग, क्लोजिंग। कुछ लोग आधा घंटा एक घंटे के अंदर मोटा मोटा समझाया, ज्वाइनिंग करते हैं, ब्रॉन्ज से, सिल्वर से, गोल्ड से, प्लेटिनम से कर लेते हैं। अगर आपका नहीं हो रहा है, इसका मतलब अभी आप लर्निंग मोड पे हो, अभी आपके अपने अंदर जो कमियां हैं उनको दूर करना है, इंप्रूव करने वाले मोड पे हो आप।
जो लर्निंग है मोड ना, लर्न एंड अर्न मोड है, वहाँ पे आपको इंप्रूवमेंट करना, आपको पता होना चाहिए कि मुझे अपनी कमजोरियों को ठीक करना है, मुझे अपना कम्युनिकेशन ठीक करना है, मुझे समझाने का तरीका ठीक करना है, मुझे अभी मेहनत करनी है, प्रैक्टिस करनी है। और जब आप ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलेंगे, बातचीत करेंगे, ज्यादा प्लान दिखाएँगे, डेमो देंगे, क्लोजिंग करेंगे, तो धीरे धीरे आपको समझ आ जाएगा कि आप कहां कहां गलतियाँ कर रहे थे और कहां कहां अब आपने इंप्रूवमेंट कर लिया और इफेक्टिव होंगे आप। आप उतने ही यस के आगे जा रहे हैं, आपकी क्लोजिंग शानदार होने वाली है। लेकिन कब होएगी? जब आप इस काम को करते रहोगे, करते रहोगे। निखार कब आएगा? जब इस पे काम करोगे, लोगों से मिलोगे, लोगों को बातें बताओगे, समझाओगे, दिखाओगे, क्लोजिंग करोगे। कर करके ही बिजनेस होगा, सीख के बिजनेस नहीं होता है दोस्तों। नोट कर लीजिए बात को, सीख कर बिजनेस नहीं होता है। सिर्फ सीख का सीख लूँगा जी मैं, नहीं, सीख कर करना है। जब करोगे तब होगा, असल में बिजनेस होगा जब हम करेंगे। लेकिन उसके लिए सीखना जरूरी है कि करना क्या है, कैसे करना है। और स्पेशली आपने देखा होगा जो आपके सीनियर ने आपके साथ किया वही तो आपको करना है। जो ज्यादातर सीनियर यहाँ करते हैं वही तो आपको करना है। कोई अलग से कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं दोस्तों ये। अगर मैं बात करूँ कि अगर आप चाहते हो कि आप अपनी लर्निंग को और कईयों गुना ज्यादा अच्छा करना है, बेहतरीन करना है, मैं बताऊं डबल करना है, अपनी लर्निंग्स को मैक्सिमाइज करना है, तो उसके लिए दोस्तों आपको बुक पढ़नी चाहिए, पॉजिटिविटी की बुक, पॉजिटिव थिंकिंग की किताब, जैसे यू कैन विन बहुत शानदार किताब है, think and grow rich, the magic of big thinking, आपने सुना होगा एक किताब है डेल कार्नेगी की, how to win friends and influence the people. ये पाँच छह किताबें हैं, ये अपने पास रखिए। मेरे पास अगर मैं बात करूँ लगभग 500 से ज्यादा बुक्स होंगी। आपकी लाइब्रेरी में कितनी किताबें हैं? यकीन करना ये किताबें नहीं हैं, ये जिंदगी बदलती हैं। अगर आपने meeting, seminar, get together miss नहीं किए, कोई भी सेमिनार हो रहा है, कोई भी बीबीएस हो रहा है, आपको मतलब हक ही नहीं है मिस करने का। कुछ भी हो, कहीं भी दुनिया के किसी भी कोने में हो, आपको उस हिसाब से अपना शेड्यूल बनाना जिंदगी का कि बीबीएस मिस नहीं होनी चाहिए, कन्वेंशन मिस नहीं होना चाहिए, कोई भी टूर आ गया वो मिस नहीं होना चाहिए। हर हालत में आपको अपनी इन चीजों को करना ही करना है, क्योंकि ये चीजें दोस्तों अपने आप के अंदर मैजिक क्रिएट करती है, मिरेकल क्रिएट करती है। इसमें ताकत है, शक्ति है, एनर्जी है। और दुनिया में जिस चीज में एनर्जी होती है वो अपना रोल निभाती है, अपना काम करती है। तो बुक्स, इवेंट कभी मिस नहीं करना है।
वो लर्निंग का ना विशाल मशाल है वो। वहाँ मात्र खड़े होने से बोलते हैं ना कि वो कौन सा वृक्ष था, कौन सा बोधि, किस क्या नाम था उस ट्री का नाम, उस पेड़ पेड़ के नीचे जब बैठते थे तो मोक्ष मिल जाती थी। बोलते हैं ना, सुना होगा आपने। सोचो आप, सेम चीज है बीबीएस में या कन्वेंशन में अगर आप चले गए, यकीन करना जिंदगी बदल जाती है। ये शक्ति है उसकी। और दूसरी बात है दोस्तों, आपको अपनी एक्टिविटी चेक करनी है। आप अपनी डायरी को मेंटेन करिए, आप अपनी एक्टिविटी देखिए, आज आपने कितने लोगों से बातचीत की, अपलाइन से बात की, टीम से बात की, और बातें क्या करनी है, पॉजिटिव, कंस्ट्रक्टिव, क्रिएटिव, मोटिवेटिव। आपसे बात करने के बाद में सामने वाले को अच्छा लगना चाहिए। आपसे बात करने के बाद में सामने वाले का सिर दर्द नहीं होना चाहिए, क्योंकि जिंदगी में हर चीज है। आप कहां फोकस है आपका ये बताएगा आप क्या डिस्कस करते हो। और जो डिस्कस करते हो इसके अलावा आपको अपनी एक्टिविटी, आप पर्सनल कितनी मीटिंग की या अपनी टीम के साथ कितनी मीटिंग की, आपकी टीम में कैसी कैसी एक्टिविटी हो रही है, मीटिंग हो रही है, गेट टुगेदर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ट्रेनिंग हो रही है कि नहीं हो रही, क्या आप प्रोडक्ट ट्रेनिंग, बिजनेस ट्रेनिंग अपनी टीम में करते हैं? पूछिए अपने आप से, करना पड़ेगा अगर कामयाब होना है तो। जरूरी नहीं है 500 लोग होंगे या 50 लोग होंगे, दो लोगों की ट्रेनिंग से शुरू करिए, एक आदमी है उसकी ट्रेनिंग दीजिए, चार आदमी है उनकी ट्रेनिंग कीजिए। आपको अपने अंदर वो हैबिट डेवलप करनी होगी, वो कल्चर डेवलप करना होगा, वो माइंडसेट डेवलप करना होगा। और जब आपको पता लग जाएगा कि आपकी टीम में क्या हलचल चल रहा है, जिसकी टीम में इस तरह की हलचल चल रही है उसकी टीम ग्रो हो रही है, ग्रो डेवलपमेंट चल रही है उस टीम में। जिस टीम में कोई गेट टुगेदर नहीं हो रहा, कोई मीटिंग नहीं हो रही है, कोई ट्रेनिंग नहीं हो रही है, भगवान भरोसे चल रहा प्रोग्राम, है ना। तो अंधेरे में लठ मारने से जरूरी नहीं है कि लग जाएं। और दुनिया में दोस्तों अगर आप चाहते हो ना ग्रोथ लेना है तो आपको अपने आप को ट्रैक करना बहुत जरूरी है। अपनी प्रोग्रेस को ट्रैक करने का एक ही तरीका है कि आप अपनी एक्टिविटी को चेक कीजिए, क्या वो एक्टिविटी आप कर रहे हैं जिस एक्टिविटी को करने से आपको कामयाबी मिलेगी। ये बात आपको इंश्योर करना पड़ेगा अपने आप से। तो ये जो दूसरा पॉइंट था दोस्तों वो था लर्निंग एंड अर्निंग। अभी आप पैसा नहीं कमा रहे हैं तो चिंता ना करें। जो मजदूर टाइप के लोग होते हैं उनको हर रोज पैसा चाहिए, वो हर रोज पैसा आ जाए तो वो करते हैं, नहीं तो वो नहीं करते हैं। जो जिंदगी में नौकरी करना चाहते हैं और जो जिंदगी भर नौकरी ही करेंगे, उनको महीने में पैसे चाहिए। अगर महीने में पैसे नहीं आए तो वो नौकरी छोड़ देंगे, किसी और के पास जाके नौकरी करेंगे। ये निशानी है आपका क्या होने वाला है। वो बोला तेरा क्या होगा रे काली है, डायलॉग था ना, तो वो वाली बात पक्की है। आपका क्या होगा, आपको खुद अपना आईना देख सकते हो, आप अपने बारे में खुद जजमेंट ले सकते हो, कोई और नहीं आपका जजमेंट लेने वाला। आपको पता है जिस आदमी को सब्र है, जिस आदमी का विजन है, फीलिंग है कि भाई साहब जो भी कर रहा हूं ना ये सब टेम्परेरी मामला है और कोई बड़ा होने वाला नहीं है। अगर कुछ बड़ा करना है तो टियांस में हो सकता है बड़ा। तो टियांस में दिलो जान से, तन से, मन से, धन से, हर तरीके से न्योछावर कर दिया, टियांस के प्रति समर्पित कर दिया। और उसके लिए सिस्टम है हमारे पास में, IDNET SYSTEM. अगर आपने अपने अंदर ये जज्बा डाल दिया कि लर्निंग स्टेज है, अभी कमा रहे हो, आपने सौ रुपए कमाने शुरू कर दिए, पांच सौ रुपए कमाने शुरू कर दिए, हजार दो हजार रुपए कमाने शुरू कर दिए टियांस से, हर हफ्ते आपका बोनस बन रहा है, हजार दो हजार रुपए, पांच हजार रुपए का बोनस बन रहा है, चार हफ्ते का बोनस है, कितना हो गया, बीस हजार हो गया। हर हफ्ते आपके दस हजार रुपए बन रहे हैं, चार हफ्ते में कितने आएंगे, चालीस हजार। यहाँ वीकली प्लान है, वीकली पे आउट बनता है, हर हफ्ते पैसे बनते हैं। आप हफ्ते में पच्चीस हजार रुपए कमाइए, महीने में एक लाख आ गए। हफ्ते में पचास हजार रुपए कमाइए, दो लाख आ गए। हफ्ते में एक लाख रुपए की एवरेज लगा लीजिए, चार लाख रुपए महीना कम होता है क्या? सोचिए ना। अब आपकी मर्जी है कितना चाहिए। इतना बिजनेस मॉडल है हमारे पास में, शानदार जबरदस्त। तो पहला क्या है दोस्तों, अवेयरनेस एंड कॉन्फिडेंस। दूसरा क्या था, लर्निंग एंड अर्निंग। लर्निंग के साथ साथ अर्निंग और अर्निंग के साथ साथ लर्निंग। और नहीं हो रही है अर्निंग, ये मान के चलो अभी लर्निंग वाली फेज में चल रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। दस लोगों ने, बीस लोगों ने, पचास लोगों ने, सौ लोगों ने मना भी कर दिया। या हमारे बीच में ऐसे ऐसे लोग हैं, शीला ठाकुर बिलासपुर से सात महीने तक उनके साथ कोई नहीं जुड़ा था। रवि सिंह राजपूत तीन महीने तक कोई नहीं जुड़ा था। आज उन्होंने अपने अपने रीजन में ना डंका बजा रखा है, झंडे गाड़ रखे हैं अपने नाम के। एंड लास्ट है दोस्तों आज का तीसरा पॉइंट कि मैं कामयाब नहीं हूं, ये जो नेगेटिव माइंडसेट है इसको ब्रेक करने के लिए वो है कमिटमेंट एंड कंसिस्टेंसी। कमिटमेंट मतलब वादा, जिद कर दिया आपने, वादा कर दिया मतलब कहते ना हम रहे ना रहे लेकिन हमारा वादा जरूर रहेगा। लोग अपने वादा के लिए ना कहते ना, आपने सुना होगा, प्राण जाए पर वचन ना जाए। ये लेवल ऑफ कमिटमेंट है कि प्राण चला जाए लेकिन वचन नहीं जाने वाला। क्या आप ऐसे कमिटमेंट आप दुनिया के साथ छोड़ दीजिए, सबसे पहले इंसान कमिटमेंट अपने आप से करता है। एंड कंसिस्टेंसी, जब ये दोनों ही चीजें इकट्ठी होती है ना, वहां पर तूफान आते हैं, चमत्कार होते हैं, वहां बहुत कुछ बड़ा होता है जहां कमिटमेंट होती है और साथ में कंसिस्टेंसी होती है। और कमिटमेंट मतलब कुछ भी हो, कुछ भी हो, हम करके दिखाएंगे।
होता ना, आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, बारिश आ जाए, लेकिन मैं जरूर आऊंगा, मैं जरूर आऊंगा और मैं जरूर आऊंगा। This is commitment. आपसे किसी ने वादा किया ना मिलने का, कुछ भी हो वो आपको मिलना जरूर आएगा। इसका मतलब उसने अपना वादा निभाया, उसने अपना कमिटमेंट पूरा किया। जब आप कामयाब नहीं हो रहे हैं तब भी आप ट्रेनिंग लेने के लिए आ रहे हैं, अभी आपको पैसे नहीं आ रहे हैं, अभी आपसे लोग नहीं जुड़ रहे हैं, तब भी आप वेबिनार में आ रहे हैं, ट्रेनिंग ले रहे हैं, मीटिंग में आ रहे हैं, सेमिनार में आ रहे हैं। इसका मतलब है आपने कमिटमेंट किया है। आप अपने कमिटमेंट को निभाने के लिए आप आते हो, क्योंकि आपको पता है कि मैं अगर मैं अपने कमिटमेंट में रहा और मैंने अपनी कंसिस्टेंसी रखी तो चमत्कार पक्का होगा। ये आपको विश्वास हो चुका है। अगर आपको ये विश्वास हो चुका है तो कुछ भी हो दोस्तों, अगर आप कामयाब नहीं हो ना, नो प्रॉब्लम, लेकिन आपने मीटिंग में, ट्रेनिंग में, गेट टुगेदर में मिस नहीं करना है। लोग आपके साथ नहीं जुड़ रहे हैं दोस्तों, लेकिन फिर भी आपने प्रोस्पेक्टिंग करनी है, फिर भी नए लोगों से मिलना है। नहीं लोग जुड़ रहे हैं, नो प्रॉब्लम, लेकिन आपने वादा किया है मैं तो लोगों से मिलूंगा, मैं तो लोगों से मिलूंगा और मैं मिलता रहूंगा। लोग नहीं जुड़ रहे हैं लेकिन मैं फॉलो अप करूंगा, मैं फॉलो अप करूंगा। लोग जुड़ नहीं रहे हैं तब भी आप दिखा रहे हो, तब भी आप लोगों को फॉलो अप कर रहे हो, क्योंकि आपको पता है एक बारी फॉलो अप, दो फॉलो अप, तीन, पता चला चौथे, पांचवें, छठवें फॉलो अप में सामने वाला जुड़ गया। क्या ऐसा चाहते हैं आप? ऐसे ही कंसिस्टेंसी है, कंसिस्टेंसी है एक्शन में, काम करने में कंसिस्टेंसी की जरूरत है। एक्शन में जो डेली का शो अप है ना, डेली मेहनत करनी है, डेली लोगों से मिलना है, बात करनी है टीम के साथ, upline, downline, cross line, जब इस कंसिस्टेंसी में आप रहेंगे तो ये हैबिट बन जाएगी दोस्तों। और जब हैबिट होती है, जब हम उसकी प्रैक्टिस करते हैं तो चमत्कार शुरू होता है। चमत्कार बोलते हैं ना, चमत्कार कोई नमस्कार इस दुनिया में। अगर आपको मालूम है कि अगर मैं लगातार किसी भी चीज को कंसिस्टेंसी के साथ करते हैं तो कहते हैं ना चमत्कारिक रिजल्ट आते हैं। एक पानी की जो बूंद है ना, जब वो टप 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 ड्रॉप करती है ना किसी चट्टान के ऊपर, तो वो पानी जैसा नाजुक मुलायम है ना, इतनी ऐसी ड्रॉप, सिंपल सी ड्रॉप बड़े से बड़े चट्टान में भी छेद कर देती है। एक मुलायम सी रस्सी अगर किसी पत्थर के ऊपर बार बार उसको चलाओगे तो उस चट्टान में उसकी निशान छोड़ देती है वो। कहने का मतलब ये दोस्तों कि कंसिस्टेंसी एक आम आदमी, एक ऑर्डिनरी आदमी जिसको लोग बोलते हैं इसके बस का नहीं है, ये कर ही नहीं सकता, ये कामयाब हो ही नहीं सकता है, गारंटी के साथ कामयाब नहीं हो सकता है, ऐसा इंसान भी जब कंसिस्टेंसी के साथ काम करता है ना, लोग दांतों तले उंगलियां दबाते हैं, लोग हैरान हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं क्योंकि चमत्कार हो जाता है दोस्तों। तो कंसिस्टेंसी की ये पावर है। अब बात ये है दोस्तों कि आज की डेट में अगर मैं बात करूं, लोग आपसे जुड़ेंगे, लोग आपसे काम करेंगे, लेकिन लोग आपको देख रहे हैं। लोगों को नहीं पता आपका अच्छा चल रहा है या बुरा चल रहा है, कैसा चल रहा है, किसी को कुछ पता नहीं है। आप मीटिंग में आ रहे हो, वेबिनार में आ रहे हो, गेट टुगेदर में आ रहे हो, वीडियो में आ रहे हो, हर चीज कर रहे हो आप, ना जाने कौन सी चीज आपकी फेवर में आपको लेके जाने वाली है, ना जाने कौन सी ऐसी चीज है जो आपकी जिंदगी में वो करने वाली है जिसकी सिर्फ अभी आपने कल्पना की है, लेकिन वो हकीकत में पूरी होने वाली है। अगर आपने कंसिस्टेंसी के साथ, कमिटमेंट और कंसिस्टेंसी के साथ काम किया ना, तो ये जो मैं कामयाब नहीं हूं, ये जो नेगेटिव माइंडसेट बना हुआ है, ये ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा। क्योंकि आप कामयाब नहीं हो उसकी वजह यही है कि आप बार बार आपके थॉट में डाउट आता है। आज मैंने सुबह एक मैसेज डाला था, कहते हैं जो बड़े बड़े टैलेंटेड लोग, योग्यता वाले लोग ना, बहम से भरे हुए हैं, डाउट से भरे हुए हैं, शक से भरे हुए हैं। बड़े बड़े टैलेंटेड लोग धूल फांक रहे हैं, हम जैसे आम ऑर्डिनरी लोग जिंदगी बल्ले बल्ले। पता क्यों? इसलिए क्योंकि हमने बिलीव किया, विश्वास किया, हर चैलेंज में हम टिके रहे, लगे रहे कंसिस्टेंसी के साथ, कमिटमेंट के साथ, और रिजल्ट पैदा हुआ अपने आप। हमने कुछ नहीं किया, पर होता चला गया। मैंने कुछ नहीं किया, मैं करता चला गया, चीजें होती चली गई और हमारा हो गया। ऐसे ही आपके साथ भी होगा। आपको नहीं पता कैसे होगा, कब होगा, कहां होगा, कैसे होगा, लेकिन होगा जरूर। इस बिजनेस में आज से 20 साल पहले जब मैं आया था, आप ही की तरह था। यकीन करना मेरे साथ में कोई नहीं था आसपास इतना, जो आज हमारे पास सॉलिड टीम है टियांस के साथ में IDNET SYSTEM की। हमें मालूम है कि आने वाले कुछ सालों में हम बहुत सॉलिड पावरफुल टीम के साथ हिंदुस्तान में रूल कर रहे होंगे। ना सिर्फ इंडिया में, हम पूरी दुनिया में टियांस और IDNET का झंडा जो है ना बुलंद कर रहे होंगे। दोस्तों, ये जो माइंडसेट है ना, इसको ही ठीक करना है। ये जो हम अपने आप से नेगेटिव बातें करते हैं, नेगेटिव टॉक करते हैं, सेल्फ टॉक, इसको ब्रेक करना है, पॉजिटिव सेल्फ टॉक करनी है अपने आप से। जो आज ट्रेनिंग हुई है जिसमें तीन बातें बताई आपको, आप इन तीनों ही चीजों पर अगर आपने ध्यान दिया कि अपनी अवेयरनेस और कॉन्फिडेंस, लर्निंग एंड अर्निंग, और साथ में कमिटमेंट, कंसिस्टेंसी के साथ, कुछ भी हो, किसी भी चीज को अगर शिद्दत से चाहोगे तो सारी कायनात आपको उसे मिलाने में मदद करना शुरू कर देगी। दोस्तों, इस उम्मीद के साथ कि आज के सेशन में आपको बहुत कुछ सीखने को, समझने को और सुनने को मिला होगा और इसको आप जिंदगी में अमल में लाएंगे। हर रोज शाम को जब आप आएंगे अपनी डायरी के साथ, अपनी टीम के साथ, और अपने गेस्ट के साथ भी आइए। मैं दावे के साथ और गारंटी के साथ कहता हूँ इस बात को, अगर आपका कोई गेस्ट पहली बार आएगा ना और उसने एक घंटा ये प्रोग्राम अटेंड कर लिया, वो रुक नहीं सकता है। उनमें से कोई अभी जुड़ेंगे, कुछ दिनों बाद जुड़ेंगे, कुछ महीनों बाद, कुछ साल बाद, और बहुत सारे ऐसे भी होंगे दोस्तों कभी नहीं जुड़ेंगे, इसलिए उनके बारे में सोचना भी मत। कितना ही बढ़िया समझा दो, बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे आपको महसूस कराएंगे, हाँ जी हाँ जी बहुत बढ़िया जी बहुत बढ़िया, बड़ा जोश दिखाएंगे, एक्साइटमेंट दिखाएंगे, लेकिन वो आपके साथ कभी नहीं जुड़ेंगे जिंदगी में। लिख लो डायरी में मेरी बात, आपको लगेगा ये तो जुड़ने वाला है, तो जुड़ जाएगा, नहीं जुड़ेगा। एक आदमी को देख के लगा पता नहीं है जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा, पता चला उसी ने आग लगा दी, झंडे गाड़ दिए। इसलिए किसी को प्री जज ना करें, ज्योतिषी ना बने। आप ज्योतिषी नहीं हो, आपको ज्योतिषी नहीं बनना इस बिजनेस में। हंड्रेड परसेंट रिस्पेक्ट देनी है, इज्जत देनी है, मान सम्मान देना है, वीआईपी बनाना है सभी को, चाहे वो आपका सीनियर है, चाहे आपका जूनियर है, चाहे वो आपका गेस्ट है। एवरीबॉडी इज वीआईपी, क्योंकि सबके गले में एक पट्टा लगा हुआ है जिसमें लिखा हुआ है I am VIP. और आपको क्या बोलना है? यस you are VIP. अगर आपने दूसरे को वीआईपी बना दिया, अगर आप दूसरे नंबर पर है, अपने आप को सेकंड नंबर पर रखो, पहले नंबर पर आप अपनी अपलाइन को रखो, अपनी टीम को रखो और अपने प्रोस्पेक्ट को रखो, बस। कुछ लोग क्या करते हैं, अपलाइन जाए भाड़ में, वो ड-, अपने टीम को फर्स्ट में रखते हैं, है ना, और गेस्ट को भी भाड़ में, पता नहीं जुड़ेगा कि नहीं। नहीं, तीनों को नंबर वन पे रखिए और फिर देखिए आपकी जिंदगी कहां से कहां पहुंचती है। आज के लिए इतना ही। आज का सेशन में यहीं पे अपनी वाणी को विराम दूंगा, जैसे कि हमारा टाइम का प्रोटोकॉल है नौ से दस, मतलब दस, तो आज का दम दस हो गया है, है ना, दस का दम जो बोलते हैं। तो कल शाम को ठीक इसी टाइम हम इस पैनल में फिर आएंगे। कल जो सेशन है वो है, आ, हमारे great leader mister doctor Amrish Kumar Panchal sir and Rajesh Kumar Som sir आएंगे कल आपके बीच में, और कल वो साथ में शायद उनके साथ में सुशील छिकारा जी आएंगे। तो कल और भी पावरफुल सेशन होने वाला है, राइट। तो आज मैंने थोड़ा सा आपके लिए हल्का डोज देने के लिए मैं खुद अकेला आ गया, है ना, क्योंकि डेली हैवी देना भी सही नहीं है। पिछले कल बहुत हैवी था, वासुदेव सर, अर्चना जी और साक्षी जी ने इतना हैवी आपको डोज दिया, तो मैं थोड़ा हल्का करके आया हूँ आज। वो अलग बात है कि अगर मेरा भी भारी लग गया तो थोड़ा झेलते रहना, फायदे में रहोगे, राइट। तो बहुत अच्छा लग रहा है और कल का सेशन और भी शानदार होने वाला है। फिर इसके बाद और भी बहुत सारे लीडर हैं पाइपलाइन में, बहुत कुछ लर्निंग का टाइम आ गया है, कुछ करने का टाइम आ गया है। दो हज़ार चौबीस में धड़ाधड़ काम करना है, दो हज़ार पच्चीस में और करना है, दो हज़ार तीस तक सबको अमीर होना है। सबके पास लंबी चौड़ी गाड़ियां, बढ़िया बंगले, घर, लाखों रुपया बैंक में, पूरी दुनिया कर रहे हैं सैर, ऐसा माहौल हो, राइट। एक दूसरे की इज्जत और मान सम्मान, बस मैं आज किसी को मिला, मैंने उनको क्या बोला, मैं कहा आप मेरे भगवान हो भाई साहब, यकीन करना, मैंने लिटरली बोला, तो उसके नीचे से ऊपर तक ना हिल गया वो। वो दो लोग थे, बड़े सज्जन लोग थे, लेकिन मैंने बोला भाई साहब आप हमारे लिए भगवान हो। बोला यार हमें भगवान बना दिया पाल जी आपने। मैं कहा मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं कहा मैं दिल से बोल रहा हूँ, मेरे लिए आप भगवान हो। तो क्या आपके लिए भी कोई भगवान है? जरूर सोचिएगा। आज के लिए इतना ही। कल शाम को ठीक आठ बजकर पचपन मिनट पर ये प्रोग्राम शुरू हो जाता है और दस बजे का मतलब थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। जैसे शुरू हुआ था ना आठ बजकर नौ बजकर हमारा दस पंद्रह पे शुरू हुआ था, वो एक घंटे का था हमारे पास, लेकिन हम नहीं चाहेंगे, दस का मतलब दस ही है। तो आपका तहे दिल से शुक्रिया इस प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए, और यहाँ पर मिलकर हम आगे बढ़ेंगे। मैं दुआ करता हूँ ईश्वर से हम सबको ऐसी शक्ति मिले, ताकत मिले, बुद्धि मिले, क्योंकि उसके बिना गति नहीं है। और अगर ऐसा हुआ तो बहुत कुछ होने वाला है आपकी ज़िंदगी में। और मैं ज़रूर कहता हूँ कि मेरी तरफ से तो कोई कमी रहने वाली नहीं है, बाकी आप देखिए। और फिर भी हमारे लिए कोई सेवा हो, सुधरने का कहीं मौका हो, ज़रूर हम आपसे चाहेंगे आप हमें फीडबैक दें कि हम कहाँ सुधार करें, हम अपनी कमियों को कहाँ दूर करें, कि हमेशा हम इम्प्रूवमेंट करने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। तो आपका फीडबैक हमेशा वैल्यूएबल होता है हमारे लिए। और इसके अलावा बीच बीच में हमारे जो शेयरिंग सेशन है वो भी होंगे, तो इसलिए घबराएं नहीं कि शेयरिंग नहीं होंगी, बिल्कुल होंगी, बट वो सरप्राइज होंगी। जो रेगुलर आएंगे उनको कुछ ना कुछ मिलता रहेगा। तो मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ क्योंकि मेरे लैपटॉप की बैटरी भी खत्म होने वाली है, जानबूझ के मैंने इसका चार्जर अभी लगाया नहीं, मैं कहा पैनल क्लोज ही करेंगे, राइट। तो यह मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ। हम मैजिकल मंत्र के साथ लेंगे इजाजत और कल शाम को मिलेंगे ठीक आठ बजकर पचपन मिनट पर। Thank you everyone.
Better life.
I love Tiens, I love I am a diamond, we all are diamond, go
I love I love
Diamond.
gold line, everyone.
Diamond, Viola Diamond, go gold line.
Line soon, everyone.
चलो थाईलैंड, चलो थाईलैंड, चलो दुबई, चलो गोल्ड लाइन, गोल्ड लाइन जाना है,
Hello, Thailand. Hello, Thailand. Thailand,
गोल्ड लाइन जाना है और जाना है।
Better life, I love Tiens, I love system, I'm a diamond, you are a diamond, go gold line, everyone.
Thank you everyone, thanks to God, thanks to family, thanks to chairman sir and everyone.
Thailand.
Once again good night everyone, bye bye.
I love Yellow diamond, go gold line, everyone. Thailand.